नमस्कार दोस्तों, thelyceum platform पर आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, thelyceum platform पर आपको यूपीएससी के साथ साथ UGC NET की भी तैयारी कराई जा रही है, जहां UGC NET sociology मैं आपको पढ़ा रहा हूं। इसके पहले मैंने आपको एक टारगेट बैच के नाम से टारगेट बैच के नाम से एक मैंने प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें मैंने आपको यूनिट फर्स्ट पूरा कंप्लीट करा दिया है और हम यूनिट थर्ड की ओर आए थे और हमने यूनिट थर्ड पर आपको काफ़ी कुछ पढ़ा दिया है। उसमें टॉपिक एक बार हम देख लेते हैं। मैं हर वीडियो के पहले आपको सिलेबस इसलिए चेक करा देता हूं ताकि आपको इस बहाने सिलेबस भी याद हो जाए और आपका जब क्वेश्चन आए एग्जाम में तो आप समझें कि ये क्वेश्चन हमारे सिलेबस के किस यूनिट से आए और हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि किताबों में बहुत कुछ लिखा रहता है। तो मैं हर लेक्चर को तैयार करने के पहले आपको एक बार सिलेबस जरूर दिखा देता हूँ कि हमने क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा। जैसे कल्चर हम लोग पढ़ चुके हैं, नेटवर्क थ्योरी हमने पढ़ लिया है, आइडेंटिटी हम पढ़ चुके हैं, डायस्पोरा भी हम पढ़ चुके हैं, वैल्यूज नॉर्म्स एंड रूल्स भी हम पढ़ चुके हैं, पर्सन और हैबिटस और एजेंसी भी पढ़ चुके हैं, ब्यूरोक्रेसी, पावर एंड अथॉरिटी भी हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे STATUS AND ROLE. लेकिन STATUS और रोल दोनों में अलग-अलग अवधारणाएं, अलग-अलग शब्दावलियां हैं, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो आज हम जो STATUS AND ROLE का जो वीडियो है, हमारा लेक्चर है, इसका आज हम पार्ट वन पर चर्चा करेंगे। STATUS केवल आज हम इसमें देखेंगे कि STATUS क्या होता है, प्रस्थिति क्या होती है। चलिए तो देखते हैं प्रस्थिति को समाजशास्त्र में किस दृष्टिकोण से देखा जाता है और यह हमारे एग्जाम में, एग्जाम के जो पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या पॉइंट हमें याद रखना चाहिए और उसको देखते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं, इसमें लिखा है प्रस्थिति। प्रस्थिति का मतलब होता है कि एक समाज में एक व्यक्ति को जो स्थान प्राप्त होता है वह उसका, वही उसकी प्रस्थिति कहलाती है। जैसे हम बात करें कि कोई सोसाइटी है, सोसाइटी में हर व्यक्ति के पास कोई एक पद होता है और उस पद से जुड़ी हुई कुछ भूमिकाएं होती हैं, यानी उससे जुड़े हुए कुछ कार्य का निर्वहन भी हमें करना पड़ता है। जो पद है समाज में, इसी पद को हम प्रस्थिति कहते हैं और इस पद से संबंधित जो भी कार्य हैं उनको हम भूमिका कहते हैं। सपोज that हम समाज में परिवार को ही ले लेते हैं। परिवार में एक व्यक्ति पिता है, पति है, बेटा है और किसी विद्यालय में प्राध्यापक है, या हम कहें कि वो प्रोफेसर है, किसी यूनिवर्सिटी में वो प्रोफेसर भी है। तो एक व्यक्ति जो पिता है परिवार में, तो पिता भी उसकी प्रायस्थिति है, और पिता की क्या दायित्व है, पिता के क्या कर्तव्य है, यदि वो अपनी प्रायस्थिति के अनुसार उनका सही से निर्वहन कर रहा है तो वो उसकी भूमिका है, यानी प्रायस्थिति का गतिशील पक्ष ही उसकी भूमिका कहलाता है। और यदि वो किसी का पति है तो वो पति के पति की प्रायस्थिति और पति के अनुसार उसकी कुछ भूमिकाएं होंगी, वो उन्हीं के अनुसार उनका निर्वहन करेगा। और यदि नहीं कर रहा है तो फिर वो अच्छा पति या अच्छा पिता नहीं कहलाएगा। ऐसे ही बेटा, बेटा भी एक प्रायस्थिति है और प्रोफेसर भी एक प्रायस्थिति। जो व्यक्ति अपनी प्रायस्थिति के अनुसार बेहतर कार्य करता है, अच्छी तरह से भूमिका का निर्वहन करता है, तो उसकी प्रायस्थिति में सम्मान और प्रतिष्ठा जैसे शब्द भी या सम्मान भी उसकी प्रायस्थिति में जुड़ जाता है। प्रायस्थिति को समझने के लिए जो रॉबर्ट बीरस्टीड है, इन्होंने अपनी पुस्तक द सोशल ऑर्डर में कहा है कि समाज को सामाजिक प्रायस्थिति का जाल कहा जाता है। Society is network of social status. यानी वो कह रहे हैं समाज में दो व्यक्ति अंतःक्रिया नहीं करते हैं, समाज में दो व्यक्ति आपस में संबंध नहीं बनाते हैं, बल्कि समाज में तो दो प्रायस्थितियों के मध्य, दो STATUS के मध्य इंटरेक्शन होता है। जबकि मैकाइवर एवं पेज कहते हैं कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, society is network of social relation. और रॉबर्ट बीरस्टीड कहते हैं नहीं, समाज तो सामाजिक परिस्थितियों का जाल है, society is network of social status. आगे हम देखते हैं तो यहाँ पर आपको दोनों ये कथन याद रखना है कि सामाजिक परिस्थिति अगर शब्द आ जाए तो रॉबर्ट बीरस्टीड है, और सामाजिक संबंधों का जाल आ जाए तो मैकाइवर एवं आपको पेज लगाना है। फिर मैं आगे यहाँ पर बात आती है कि प्रायस्थिति का सर्वप्रथम उल्लेख मैक्स वेबर ने किया। प्रायस्थिति जो शब्द है यानी STATUS शब्द का सर्वप्रयोग प्रथम प्रयोग मैक्स वेबर करते हैं, जबकि भूमिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जी एच मीड करते हैं, रोल टेकिंग की बात मीड करते हैं, और उन्होंने यहाँ पर भूमिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जी एच मीड। लेकिन भूमिका और प्रायस्थिति दोनों को सम्मिलित रूप से राल्फ लिंटन इसका प्रयोग करते हैं अपनी पुस्तक द स्टडी ऑफ मैन में। तो यहाँ पर कुछ फैक्ट थे जो UGC NET में भी ये फैक्ट आ सकते हैं, और अभी बहुत से एग्जाम लगे हुए हैं पीजीटी, यूपीएचईएससी और भी अदर स्टेट के प्रोफेसर के एग्जाम है, तो उनके लिए भी ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना UGC NET JRF के लिए महत्वपूर्ण है।
हम परिभाषाएँ देख लेते हैं कि प्रास्थिति की कौन सा समाजशास्त्री किस नजरिए से या किस किस प्रकार के शब्दों में उन्हें बताने का प्रयास कर रहे हैं। तो हम देखते हैं राल्फ लिंटन अपनी पुस्तक द स्टडी ऑफ मैन में कहते हैं कि सामाजिक व्यवस्था यानी सोशल सिस्टम के अंतर्गत किसी व्यक्ति को एक समय में, एक समय विशेष में जो स्थान प्राप्त होता है उसी को उस व्यक्ति का, उस व्यक्ति की सामाजिक परिस्थिति कहते हैं। यानी राल्फ लिंटन का कहना है, राल्फ लिंटन की बुक का नाम है द स्टडी ऑफ मैन, 1936 में उन्होंने बुक लिखी। कहते हैं कि सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत एक व्यक्ति को एक समय विशेष में जो स्थान प्राप्त होता है उसी स्थान को उस व्यक्ति की सामाजिक परिस्थिति कहते हैं, सोशल STATUS कहते हैं। क्लियर हुई बात, राल्फ लिंटन क्या कहना चाहते हैं और इनकी परिभाषा महत्वपूर्ण। इलियट एवं मेरिल कहते हैं सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन, इनकी बुक का नाम है। प्रास्थिति व्यक्ति का वह पद है जिसमें वह किसी समूह में अपने लिंग, आयु, परिवार, वर्ग, व्यवसाय, विवाह अथवा, ये तो सारी जो परिस्थितियाँ यहाँ पर बताई हैं ये तो प्रदत्त परिस्थितियाँ, इसलिए उन्होंने इनका नाम लिखा, अथवा अर्जित यानी प्रयासों के कारण जो उसे प्राप्त करता है या होती हैं तो उसको इलियट एवं मेरिल क्या कहते हैं, वह व्यक्ति का प्रास्थिति व्यक्ति का वह पद है जो किसी समूह में उसे लिंग, जाति, धर्म, वर्ग, व्यवसाय या विवाह अथवा खुद के प्रयासों से प्राप्त होती है, हम उसे प्रास्थिति कहते हैं। किम्बल एवं यंग अपनी पुस्तक a hand of social psychology में कहते हैं प्रत्येक समाज अथवा समूह में प्रत्येक व्यक्ति को कुछ कार्य को संपन्न करना होता है जिसके साथ शक्ति और प्रतिष्ठा की कुछ मात्रा जुड़ी होती है। शक्ति और प्रतिष्ठा की जिस मात्रा का हम प्रयोग करते हैं वही प्रास्थिति कहलाती है। व्यक्ति तो समाज में बहुत होते हैं, समाज में हर एक व्यक्ति बहुत होता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों की प्रास्थिति ऐसी होती है जिसमें कुछ शक्ति, सत्ता या पावर निहित होता है और वही किम्बल यंग कहते हैं कि यही उनकी प्रास्थिति है। आगे रॉबर्ट बी स्ट्रीट कहते हैं द सोशल ऑर्डर में सामान्यतः, इस डेफिनेशन को आप खुद पढ़ लेना, मैं इंपॉर्टेंट डेफिनेशन लिख है तो वो भी, लेकिन मैं जो ज्यादा महत्वपूर्ण है उन पर चर्चा कर रहा हूं। सामान्यतः एक प्रास्थिति समाज अथवा समूह में एक पद है। कह रहे हैं समाज अथवा समूह में एक व्यक्ति को जो पद प्राप्त है वही सामाजिक प्रास्थिति है। जबकि किंग्सले डेविस ह्यूमन सोसाइटी 1936 में कहते हैं कि प्रास्थिति किसी सामान्य संस्थागत व्यवस्था में किसी पद की सूचक है। यानी जो संस्थागत जो व्यवस्था है उसमें जो पद है वही प्रास्थिति है। ऐसा पद जो समाज द्वारा स्वीकृत हो, यानी समाज ने जिसे वैधता दी रखी हो और जिसका निर्माण स्वतः हुआ हो तथा जो जनरीति एवं रूढ़ियों से संबंधित भी हो। एक प्रास्थिति है, गांव में अभी तो चुनाव होने लगे, इसके पहले किसी बुजुर्ग को ही मुखिया मान लिया जाता था, तो उसके जो पद है उसके पद में क्या है कि संस्थागत, एक ग्रामीण समाज भी संस्थागत व्यवस्था है मानी जाती थी। अब तो संस्थागत अलग लेते हैं अपन लोग, इंडस्ट्रियल SOCIOLOGY में पढ़ते हैं संस्थागत के बारे में। तो उसके कुछ अधिकार होते थे, तो उनको कह रहे हैं कि ये स्वतः भी जन्मित होती हैं, जनरीतियां और रूढ़ियों से भी संबंधित होती हैं, इन्हें भी हम प्रास्थिति कहते हैं। आगे मजूमदार, डीएन मजूमदार के अनुसार प्रास्थिति का अर्थ समूह में व्यक्ति की स्थिति, पारस्परिक दायित्व अथवा विशेषाधिकारों, कर्तव्यों तथा अधिकारों के सामाजिक ताने बाने में उनके पद से है। यानी प्रास्थिति का अर्थ समूह में व्यक्ति की स्थिति, एक समूह में व्यक्ति की स्थिति क्या है, उसके दायित्व क्या है, उसके अधिकार क्या है, कर्तव्य क्या है, और अधिकारों के इसी ताने बाने को वो सामाजिक प्रास्थिति कहते हैं। मजूमदार की ये परिभाषा भी एक बार गौर से पढ़ लीजिए। आगे देखते हैं, ऑगवन एवं निपकॉफ कहते हैं कि समाज में व्यक्ति की अपेक्षा उसकी प्रास्थिति को अधिक महत्व दिया जाता है। बात सही है, समाज में हमें कोई नहीं पूछने वाला। यदि मैं आईपीएस बन जाऊं, आईएएस बन जाऊं, प्रोफेसर बन जाऊं, तो लोग हमारी ज्यादा वैल्यू करने लगेंगे, हमें ज्यादा पूछने लगेंगे। समाज में व्यक्ति का कुछ नहीं है, प्रास्थितियां ही सब कुछ है। रॉबर्ट बी रिस्टीड इसीलिए तो कहते हैं कि समाज सामाजिक परिस्थितियों का जाल है, सामाजिक संबंध परिस्थितियों के बीच बनते हैं। तो यहां से आपको समझ में आ गया होगा। राल्फ लिंटन प्रास्थिति को दो भागों में वर्गीकृत करते हैं और समाज में प्रास्थिति को प्राप्त दो ही तरीके से किया जाता है। एक तो जन्म के आधार पर आपको कुछ परिस्थितियां प्राप्त हो जाती हैं और एक व्यक्तिगत गुण के आधार पर आपको कुछ परिस्थितियां प्राप्त हो जाती हैं। रॉल्फ लिंटन प्रास्थिति को दो आधार पर बांटते हैं, कहते हैं एक प्रास्थिति आप एस्क्राइब्ड होती है जो आपको जन्म के साथ ही मिल जाती है, और समाज में एक प्रास्थिति ऐसी होती है जिसको आप व्यक्तिगत कुशलता के आधार पर प्राप्त करते हो। यानी प्रदत्त प्रास्थिति का मतलब है आपने जैसे ही जन्म लिया आपको, आप किसी के बेटा बन गए, आप, आप किसी के नाती बन गए, ठीक है। ये आपकी परिस्थितियां कैसी होती हैं? ये आपकी नैसर्गिक परिस्थितियां होती हैं, यानी ये प्रकृति द्वारा प्रदत्त हैं आपको, आपको मिल ही गई हैं। और आप किसी के बेटा बन गए, किसी के नाती बन गए, आपकी आयु क्या हो गई वो निर्धारित आपने थोड़ी ना की, वो तो खुद ब खुद सोसाइटी ने आपको दे दिया, वो आपकी प्रदत्त परिस्थिति है। इसके साथ ही आप किस जाति में पैदा हुए, आप किस धर्म में पैदा हुए, आपको धर्म से संबंधित परिस्थिति मिल गई, आपको जाति से संबंधित परिस्थिति मिल गई, आपका लिंग क्या है, आपको ये भी परिस्थिति मिल गई, आपकी आयु क्या है, आप रिलेशन में किसके क्या है। जबकि अर्जित परिस्थिति का मतलब होता है कि एक व्यक्ति अपने व्यक्तिगत कौशल के आधार पर, एक व्यक्ति अपने व्यक्तिगत कौशल के आधार पर जिसे समाज में प्राप्त करता है वो उसकी अर्जित परिस्थितियां कहलाती हैं। उदाहरण के तौर पर हम देखें कि साहब हमने बहुत मेहनत करके हम असिस्टेंट प्रोफेसर बन गए, तो ये क्या कहलाया? ये कहलाया कि ये मेरी अर्जित परिस्थिति है। किसी ने कंपटीशन की बहुत अच्छी तैयारी की, वो आईएएस, आईपीएस ऑफिसर बन गया, तो वो उसकी अर्जित परिस्थिति है। भले ही वो सो कॉल्ड निम्न जाति में हुआ हो, यानी उसकी जो प्रदत्त परिस्थिति थी वो जाति के आधार पर कम थी, लेकिन उसने अपनी व्यक्तिगत कुशलता के आधार पर वो आईएएस, पीसीएस, असिस्टेंट प्रोफेसर बन गया और आगे जाके रजिस्ट्रार, वीसी सब बन गया, तो ये उसकी क्या हो गया, अर्जित परिस्थिति हो गई। तो हमें लगता है आपको यहाँ से राल्फ लिंटन ने जो प्रदत्त यानी एस्क्राइब्ड और अचीव्ड जो परिस्थितियों के बारे में बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं यहाँ पर परिस्थितियों से संबंधित बहुत परिभाषाएं किताबों में दी गई हैं, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ SOCIOLOGY में दी गई हैं, लेकिन जो महत्वपूर्ण थी मैंने उन परिभाषाओं को यहाँ पर डेफिनेशन के साथ नहीं डाला है, लेकिन कौन सी परिभाषा किस समाजशास्त्री ने दी वो यहाँ पर लिखने का प्रयास किया है। और इन्हीं के माध्यम से मैं परिस्थिति से संबंधित जितनी भी शब्दावली है, जितनी भी टर्मोलॉजी है, वो मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा। इसमें है परिस्थिति प्रतीक, यानी एक ऐसी परिस्थिति जिसको प्रतीक के आधार पर, जिसको साइन और सिंबल के आधार पर पहचाना जा सकता है। मान के चलो एक महिला ए है और दू-, दूसरी महिला बी है। महिला ए की शादी हो चुकी है और बी की शादी नहीं हुई है, तो आप ए और बी में अंतर कैसे करोगे? देखोगे कि ए ने तो अपनी मांग भर रखी है, लाल कलर का सिंदूर लगा रखा है, मंगलसूत्र पहन रखा है, या बिछिया पहन रखे हैं, या विशेष प्रकार का कोई परिधान पहन रखा है, तो अपन क्या कहेंगे कि कुछ सिंबल के आधार पर हमने उन परिस्थितियों को अलग-अलग कर दिया। यानी जब सिंबल के आधार पर परिस्थिति को पहचाना जाता है तो इस प्रकार की परिस्थिति को हम परिस्थिति प्रतीक कहते हैं, STATUS सिंबल कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूं, और इस अवधारणा को मार्टी, मार्टी लेंडेल ने इसको दिया है।
आगे हम देखते हैं ध्रुवीय या युग्मित प्रास्थिति यानी पेयर्ड STATUS या पोलर STATUS. समाज इसको रॉबर्ट बी स्ट्रीट ने दिया है, द सोशल ऑर्डर उनकी बुक है। ध्रुवित प्रास्थिति या युग्मित प्रास्थिति का मतलब होता है समाज में कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं जो युग्म के रूप में पाई जाती हैं, पेयर्ड के रूप में पाई जाती हैं, जैसे अभिभावक और बच्चे, गार्जियंस और उनके चिल्ड्रंस, शिक्षक और छात्र, माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची। ये सब हम जो देख रहे हैं, जो परिस्थितियां हैं, एक पेयर्ड के रूप में है, पोलर के रूप में है कि एक को हटा दोगे तो दूसरे की कल्पना नहीं की जा सकती और दूसरे के बिना पहले की कल्पना नहीं की जा सकती। यानी समाज में परिस्थितियां पेयर्ड के रूप में भी होती हैं, परिस्थितियों को सिंबल के आधार पर भी बांटा जा सकता है। एक जो ईडी हिलर महोदय का कंसेप्ट है मुख्य प्रास्थिति। जो मुख्य प्रास्थिति होती है या जिसको की STATUS कहते हैं, हम इसको अर्जित प्रास्थिति के द्वारा भी समझ सकते हैं। समाज में प्रास्थिति को हम जब अर्जित करते हैं और अर्जन के बाद जो हमें प्रास्थिति प्राप्त होती है वह प्रास्थिति की STATUS कहलाती है। सपोज that मैं आज असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में कहीं नियुक्त हो जाता हूं, अभी तो रिसर्च स्कॉलर हूं, आगे भविष्य में कहीं अध्यापक हो जाता हूं या कोई ऑफिसर बन जाता हूं, तो वो जो हमारी प्रास्थिति होगी जिसको मैंने अपने व्यक्तिगत कौशल के आधार पर प्राप्त किया है वो हमारी की STATUS होगी। लेकिन जो मुख्य प्रास्थिति है, मुख्य प्रास्थिति को हम अर्जित करते हैं अपने व्यक्तिगत कौशल के आधार। जबकि प्रधान जो प्रास्थिति है इसको एवरेट ह्यूजेज ने दिया है। मास्टर प्रास्थिति क्या होती है? ये आपको प्रदत्त प्रास्थिति होती है। कई बार मास्टर प्रास्थिति अर्जित प्रास्थिति को कम कर देती है। सपोज that मैं किसी विशेष नस्ल से हूं, मैं किसी विशेष धर्म से हूं, मैं किसी विशेष जाति से हूं और मैं सब I S P C S कुछ भी बन जाऊं, लेकिन लोग मुझसे कहें कि आप तो फलां जाति के, आप तो नीचे जाति के हैं, तो इसमें क्या होती है कि मुख्य प्रास्थिति कई बार प्रधान प्रास्थिति से कमतर हो जाती है, वो उसके आगे प्रधान प्रास्थिति उसको कम कर दी। प्रधान प्रास्थिति का मतलब है जो आपको जन्मजात प्राप्त हुई है। अब इसमें एक अगला, अब ये आपको समझ में आ गया होगा कि की STATUS क्या है और मास्टर STATUS क्या है। की STATUS वो है जिसको आप प्राप्त करते हो, मास्टर STATUS वो है जो आपको जन्म से ही मिल जाता है। और कई बार प्रधान प्रास्थिति क्या होती है, मुख्य प्रास्थिति को कमजोर कर देती है। और जो मुख्य प्रास्थिति है इसकी अवधारणा ईडी हिलर महोदय ने दी है, जबकि प्रधान प्रास्थिति की अवधारणा एवरेट ह्यूजेज ने दी। अब आता है इसमें प्रास्थिति असंगतता।
इनकंसिस्टेंसी, STATUS इनकंसिस्टेंट, प्रस्थिति असंगतता का मतलब है जब आपके पास बहुत परिस्थितियां हों और आप उनके मध्य संगतता नहीं बिठा पा रहे हैं, उनके मध्य तारतम्यता नहीं बिठा पा रहे हैं, तो इस प्रकार की स्थिति को हम प्रस्थिति असंगतता कहते हैं। और इस कॉन्सेप्ट को हमें लेंस्की महोदय ने इस कॉन्सेप्ट को दिया है। प्रस्थिति संघर्ष का मतलब होता है एक व्यक्ति एक समय में दो उसके पास परिस्थितियां हैं और उन परिस्थितियों में जब वो द्वंद्व की स्थिति में आ जाता है, निर्णय नहीं ले पाता है क्या करना है क्या नहीं करना है, तो इस प्रकार की परिस्थिति उसको क्या कहलाती है, परिस्थिति संघर्ष कहलाती है। और इसको राल्फ लिंटन महोदय ने दिया है। अब परिस्थिति तनाव जो होता है, STATUS स्ट्रेन, ये टालकट पार्सन्स ने दिया है। और परिस्थिति स्ट्रेस का मतलब होता है कि एक परिस्थिति के समक्ष जब निर्णय लेने में समस्या आ जाए, भूमिका का वो परिस्थिति सही से निर्वहन नहीं कर पाए, तो वहां पर परिस्थिति यानी STATUS स्ट्रेन आ जाता है। सपोज that उदाहरण के तौर पर अगर आप देखो कि एक व्यक्ति है और उसके दो बच्चे लड़ रहे हैं, तो वो पिताजी किसके तरफ निर्णय लें, वो बड़ा द्वंद्व, द्वंद्व की स्थिति हो जाती है, दिमाग पर स्ट्रेस की स्थिति हो जाती है। और फिर इस प्रकार की परिस्थिति को क्या कहते हैं पार्सन्स महोदय कि ये परिस्थिति तनाव है, STATUS स्ट्रेन है। जबकि STATUS कंफ्लिक्ट का मतलब है कि एक व्यक्ति जज है और उसका ही बेटा अपराधी बनकर आ गया है, तो अब वो उस समय क्या करे, निर्णय दे, जज के रूप में निर्णय दे या फिर पिताजी के रूप में उसका पक्ष ले। लेकिन वो अलग एक डिबेट है, अपन को वहां नहीं जाना। यहाँ पर केवल परिस्थिति संघर्ष कैसे होता है, परिस्थिति तनाव क्या होता है। अब इसमें आ जाती है एक शब्द आपका प्रस्थिति क्लिष्टीकरण, यानी इसको क्लस्टराइजेशन कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जब एक व्यक्ति के पास बहुत सी परिस्थितियां होती हैं, जब एक व्यक्ति के पास बहुत सी परिस्थितियां होती हैं और वो उनको स्पष्ट रूप से बांट नहीं पाता है, उनमें विभेदन नहीं कर पाता है, उन्हें अलग से समझ नहीं पाता है, तो इस प्रकार की स्थिति को हम परिस्थिति क्लिष्टीकरण कहते हैं या प्रा STATUS क्लस्टराइजेशन कहते हैं। इसको लेंस्की महोदय ने दिया। अब देखो मैं यहाँ पर दो शब्द आपको लेंस्की के बता चुका हूँ, एक तो मैं बता चुका हूँ इनकंसिस्टेंसी और एक बता चुका हूँ क्रिस्टलाइजेशन, तो इन दोनों को आपको याद रखना। प्रास्थिति कुंठा अल्बर्ट कोहेन महोदय ने दिया है कि ये मध्य वर्ग के लोग हैं साहब, इनके पास संसाधनों का जब अभाव होता है तो ये डेलिक्वेंट व्यवहार करने लगते हैं। जैसे कोई एक विद्यार्थी है वो ड्रेस ना पहने और दूसरे कपड़े पहने तो वो एक प्रकार का कुंठा है, उसे कि एक ही कपड़े रोज पहनने पड़ते हैं। ऐसे ही एक कोई निश्चित व्यवसाय में कोई है, किसी निश्चित पद पर है तो उसे कार्य करते करते जो कुंठा हो जाती है, जो फ्रस्ट्रेशन हो जाता है, उसकी बात यहाँ पर वो करते हैं। बहुल प्रास्थिति के बाद आपकी राल्फ लिंटन करते हैं कि एक व्यक्ति जब बहुत सारी परिस्थितियां धारण करता है तो उसे बहुल परिस्थितियां कहते हैं। जैसे कोई पिता भी है, बेटा भी है, अध्यापक भी है, किसी क्लब का मेंबर भी है, और इन सबको अगर हम मिला दें तो ये मल्टीपल स्टेट STATUS कहलाता है। STATUS सेट का मतलब है इन सब का पुंज, इन सब का समुच्चय, वो STATUS सेट कहलाता है। और मल्टीपल STATUS की बात राल्फ लिंटन करते हैं और STATUS सेट की बात आर के मर्टन करते हैं। ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि अचीव्ड जो एस्क्राइब्ड STATUS है, यानी आपने जिसको अपनी व्यक्तिगत अचीव्ड जो है, एस्क्राइब्ड जो है, यानी जो आपको जन्मजात प्राप्त हुआ हो, जिसमें आपने बहुत मेहनत नहीं की हो, वो STATUS क्या है आपका अचीव्ड एस्क्राइब्ड है, और जिसको आपने व्यक्तिगत कौशलता के आधार पर किया है वो आपका अचीव्ड है। फिर STATUS सीक्वेंस का मतलब होता है कि आप पहले विद्यार्थी थे, फिर अध्यापक बने या अधिकारी बने, इसके बाद आपने किसी और बड़े पद पर चले गए, फिर और बड़े पद पर चले गए, यानी परिस्थितियों का जो एक क्रम बन जाता है, इनको ही हम प्रस्थिति सीक्वेंस कहते हैं। प्रस्थिति प्रतिष्ठा की बात वर्ण महोदय करते हैं। प्रस्थिति प्रतिष्ठा का मतलब होता है कि एक व्यक्ति जब अपनी परिस्थिति के अनुसार, परिस्थिति से संबंधित कुछ भूमिकाएं होती हैं और जब वो उनका बहुत अच्छे से पालन करता है तो उस व्यक्ति की जो परिस्थिति है उसमें प्रतिष्ठा जुड़ जाती है। आगे एक शब्द आता है हमारा परिस्थिति अस्थिरता। मान के चलो कोई व्यक्ति ये पहले छात्र था, फिर अध्यापक बना, फिर आईएएस ऑफिसर बना, फिर मंत्री बना, फिर राज्य मंत्री बना, फिर केंद्र मंत्री बना, फिर प्रधानमंत्री बन गया, तो उसकी परिस्थितियों में जो लगातार असंगतता आ रही है, लगातार परिवर्तन आ रहा है, ये अस्थिरता कर लीजिए इसको, तो ये क्या कहलाता है, STATUS इनस्टेबिलिटी कहलाता है। जीवन पथ के संस्कार वॉन गैनप महोदय क्या कहते हैं कि एक व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु तक कई प्रकार के संस्कार करता है और उसका जीवन संस्कार के माध्यम से ही चलता है। तो इस प्रकार के जो संस्कार होते हैं, यहाँ भी व्यक्ति अलग-अलग तरह के STATUS प्राप्त करते हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं, प्रास्थिति संक्रमण कहते हैं और जीवन पथ के संस्कार में इसको बताते हैं। प्रास्थिति विपर्यय की बात राल्फ लिंटन करते हैं और कष्टदायी परिस्थिति की बात रॉबर्ट बीरस्ट्रीट करते हैं। कष्टदायी परिस्थिति का मतलब है कि जैसे किसी विकलांग की जो विकलांग की प्रस्थिति है, विधवा की प्रस्थिति है, यानी ये प्रस्थिति तो है लेकिन वो क्या कर रही है, समाज में उसे कष्ट दे रही है। तो इस पर जो आपको मैंने STATUS से संबंधित जो भी टर्मोलॉजी पढ़ाई है वो आपको समझ में आई होगी, और इससे संबंधित जो अवधारणाएं थी, जो डेफिनेशन थी, और अर्जित प्रस्थिति क्या है, प्रजत प्रस्थिति क्या है, वो मैंने आपको समझा दिया। तो आज के लिए इतना ही, और अब रोल के वीडियो के साथ हम बहुत जल्द आपसे मिलेंगे। और एक बहुत ज़्यादा मेरे पास मैसेज आते हैं, हर व्यक्ति पर्सनल मैसेज करता है कभी ना कभी कि आप करंट SOCIOLOGY को मुझसे मुझे पढ़ाइए, उसके बारे में बताइए कि कहाँ से लाएं। तो मैं अभी पिछले तीन चार दिन से बहुत ज़्यादा बिजी था, जिसके कारण मैं आपसे नहीं जुड़ पाया, लेकिन अब मैं कोशिश कर रहा हूँ कि करंट SOCIOLOGY का भी मैं एक एक वीडियो बीच में लाता जाऊँ, ताकि आपको आपके जो तैयारी है उसमें आपको सहायता हो और आप बेहतर कर पाएँ। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।